Hello and good morning everyone मेरा नाम है अजय जागलान। इजी Economics में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी सकुशल होंगे अपने घर पे। तो क्लास इलेवेंथ के बच्चों, आपके लिए एक बहुत बड़ी Breaking News है सीबीएसई की तरफ से। जैसा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस थी कि भाई स्कूल्स ओपन नहीं हो पा रहे हैं कोरोना की वजह से, ठीक है, तो आपको घर से ही बैठ के पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है, तो जिसके कारण क्या आपके सिलेबस को रिवाइज करना था, ठीक है, गवर्नमेंट ने सीबीएसई बोर्ड को गाइडलाइंस दी थी कि आपके सिलेबस को रिवाइज करें, तो सीबीएसई ने अपने जो प्रॉमिस था, अपना जो गाइडलाइंस थी उनको फॉलो करते हुए आपके सिलेबस को रिवाइज कर दिया गया है। और कल रात की नोटिफिकेशन में, ठीक है, कल रात की नोटिफिकेशन में आपके सिलेबस को 30% तक रिवाइज कर दिया गया है, मतलब 30% तक उसमें कट ऑफ कर दिया गया है। जो सिलेबस हम लोग कवर कर रहे थे अभी, उसके अंदर से 30% टॉपिक्स थे, उनको कट ऑफ कर दिया गया है। और ये जो, ये जो कट ऑफ किया गया है, ये सिर्फ जो करंट सेशन है आपका 2020-21 का, इस सेशन के लिए किया गया है बच्चे, ठीक है। तो जो सेशन है, जो आज की वीडियो है, उसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए कट ऑफ किए गए हैं बच्चे, ठीक है। जो मतलब 30% जो रिवाइज किया है, रिड्यूस्ड किया है, उसको मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं। और जो कल की वीडियो होगी उसमें आपको मैं बताऊंगा कि आपको जो रेस्ट ऑफ 70% है, जो अब नया सिलेबस बना है हमारा, वो सिलेबस कौन सा है, और एक कंपैरेटिव वे के अकॉर्डिंग समझाऊंगा पुराने सिलेबस में और नए सिलेबस में कि हमें कौन-कौन से टॉपिक छोड़ने हैं, कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं, कौन से टॉपिक हमें जो पहले कवर कर चुके हैं अब उनको कवर नहीं करना है बच्चे। तो ठीक है, तो आपको मैं दिखा देता हूं वो official notification government of India की तरफ से जो गाइडलाइन थी सीबीएसई को, उनके द्वारा जो सीबीएसई ने कल रात को जारी की है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, वो आपको मैं दिखा देता हूं। देखिए बच्चे, जो आपका सब्जेक्ट कोड है वो जीरो थर्टी कोड है आपके लिए। जो क्लास इलेवेंथ है, आप सभी को पता है कि आपके पास दो बुक्स हैं, पार्ट ए स्टैट्स है जिसको स्टैटिस्टिक्स ऑफ Economics भी कहा जाता है, और जो दूसरी बुक है पार्ट बी उसको कहा जाता है इंट्रोडक्टरी माइक्रो Economics. तो जो हम लोग पार्ट बी है उसको पहले कवर कर रहे हैं बच्चे, ठीक है, क्योंकि हम लोग जो पार्ट बी है हमारी माइक्रो Economics उसको पहले कवर कर रहे हैं। जो यहाँ जो आपकी बुक है बच्चे माइक्रो Economics, इसके अंदर से जो तीन यूनिट हैं, unit number four, unit number six और यूनिट नंबर सेवन, उसके अंदर से टॉपिक्स को डिलीट किया गया है और मैक्सिमम जो थ्योरेटिकल टॉपिक्स थे उनको डिलीट किया गया है बच्चे। आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज को बनाए रखने के लिए जो थ्योरेटिकल टॉपिक्स थे उनको डिलीट कर दिया गया है, ताकि आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके पास से ना जाएं, वो ऐसे के ऐसे रहें। जो, अ, जो मैक्सिमम टॉपिक्स है यहाँ से हम लोग वो कवर कर चुके हैं बच्चे, एक तरीके से जो पूरी माइक्रो Economics है वो हम लोग पूरा कर चुके हैं। तो आपको मैं ब्रीफली समझा देता हूँ। जो यूनिट टू है आपकी इंट्रोडक्शन है, उसके अंदर से आपका कंसेप्ट ऑफ पीपीसी जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर है या फिर प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व है, उसको अब नए रिवाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको यहाँ से रिमूव कर दिया है, टॉपिक को डिलीट कर दिया गया है। जो यूनिट नंबर सिक्स है हमारी प्रोडक्शन बिहेवियर एंड सप्लाई, ठीक है, यहाँ पर आपके जो प्रोडक्शन फंक्शन है, जो थ्योरी ऑफ सप्लाई है, ये सब चैप्टर आते हैं। यहाँ के अंदर से आपके जो प्रोडक्शन इक्विलिब्रियम मीनिंग है, प्रोड्यूसर्स का इक्विलिब्रियम है उसका मीनिंग है, उसकी कंडीशंस है, टर्म्स है ऑफ मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट, इन टॉपिक्स को यहाँ से डिलीट कर दिया गया है बच्चे, ठीक है। और जो यूनिट नंबर सेवन है, जो चैप्टर हम लोग रिसेंट कवर कर रहे थे हमारा फॉर्म्स ऑफ मार्केट और price determination with simple applications, इस पूरे टॉपिक को यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। टॉपिक के अंदर से जो डिलीट किया गया है बच्चे वो कौन सा है, ओपन मार्केट फॉर्म्स है, जैसे मोनोपोली है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन है, देयर मीनिंग एंड फीचर्स हैं, इनको यहाँ से पूरा का पूरा डिलीट कर दिया गया है बच्चे। और ये वाले टॉपिक हम लोग पहले कवर कर चुके हैं, अब रिसेंट नोटिफिकेशन के हिसाब से अब आपको इनको कवर नहीं करना। फिर भी आपकी बेसिक नॉलेज को पूरा करवाने के लिए मैं ये टॉपिक आपको पूरे करवा चुका हूं, क्योंकि हम लोग स्टार्टिंग से ही जो हमारा पूरा सिलेबस है उसको कवर करते हुए चल रहे थे, ठीक है बच्चे। अब ये वाली बुक कंप्लीट होने के बाद हम स्टार्ट करेंगे जो हमारे पास, जो हमारी पार्ट ए है स्टैटिस्टिक्स है, ठीक है, जो हमारे पास स्टैटिस्टिक्स है हमारी, उसको कवर करना है, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारे पास सिर्फ यूनिट नंबर थर्ड थी, स्टैटिकल टूल्स थे एंड इंटरप्रिटेशन, उसके अंदर से जो, जो टॉपिक्स थे आपके वो कौन कौन से डिलीट किए गए हैं, वो है measure of dispersion, range, quartile deviation, mean deviation and coefficient of range, coefficient of quartile deviation, coefficient of mean deviation, ठीक है, correlation, Spearman rank correlation, index number, index of industrial production, ये वाले टॉपिक आपके यूनिट नंबर थर्ड से डिलीट किए गए हैं और ये बुक हम अब कुछ दिन में स्टार्ट करेंगे इसको, ठीक है बच्चे। ये जो हमारे टॉपिक्स थे जो डिलीट किए गए टॉपिक है वो वहां से मैं ऑटोमेटिकली डिलीट करा दूंगा आपको, और जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वहां पर आपको एक कंपैरेटिव वे में समझाऊंगा कि जो रेस्ट ऑफ 70% टॉपिक है, जो रेस्ट ऑफ 70% सिलेबस है जो अब आपको कवर करना है वो कौन सा सिलेबस है और कौन सा वहां से डिलीट किया गया है, दोनों को, दोनों की एक कंपैरेटिव स्टडी कराऊंगा आपके लिए, ताकि आपको कौन सा सिलेबस कवर करना है, कौन सा छोड़ना है, वो आसानी से समझ में आ जाए बच्चे। तो ये बहुत बड़ी Breaking News है, इसको बहुत अच्छे से देखना बच्चे, पूरे लेक्चर को, पूरे वीडियो लेक्चर को, और जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करना, क्योंकि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, बहुत बड़ी Breaking News है आपके लिए बच्चे, ठीक है बच्चे। आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही, आशा करता हूं आपको पूरा टॉपिक क्लियर हुआ होगा। जो सिलेबस हमारा रिवाइज किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से उसको पूरे अच्छे से कवर कर लेना बच्चे, ठीक है। Thanks for listening, have a great day.